कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि आदमी की हरकतों से पूरे गरह के विलुप्त होने का खतरा पैदा हो गया हो आज तुम्हारे पास इतने आणविक अस्त्र हैं कि तुम इस धर्ती को दस हजार बार मिटा सकते हो अपने ही घर को दस हजार बार मिटाने का आयोजन जो लोग कर लें क्या वो पागल नहीं है हाँ या नामे जवाब दो रुको अभी पहले अपने ही घर को मिटाने का और दस हजार बार मिटाने का आयोजन जो लोग कर लें क्या वो पागल नहीं है कि वह है् वो तुमने इतने आरवक अस्तर इकठे कर लिये कि तुम प्रत्थवी को एक नहीं पूरी प्रत्थवी एक देश को नहीं पूरी प्रत्थवी को दसब्राण मिटा सकते हो और वह आरविक अस्त्र ज़रूरी नहीं ऑगी तुमारी सहमती से चले फैल्स ट्रिगर्स भी होते हैं वो कभी भी चल सकते हैं आदमी द्वारा बनाया गया कोई भी तंत्र फूल प्रूफ नहीं होता कितनी दार हुआ था कि सोवियत रूस को लगा था कि अमेरिका की ओर से उसकी ओर मिसाइलें आ रही है उनके जो प्रतरक्षा तंत्र थे डिफेंस सिस्टम्स थे वो सक्री हो गए अक्टिवेटेड हो गए वो तो दो चार लोगी बुद्धी चल गई तो रिटालियेटरी फाइटिंग नहीं हुई नहीं तो सब खत्म हो जाता पाकिस्तान का उधारन लो विज्ञान ने एक ऐसे देश के हाथ में आरविक अस्त्र दे दिये हैं जहां विचारधारा से ग्रस्त आतंकी यातंकी घूम रहे हैं अब भारत भी पगलाया है अमेर्का भी पगलाया और सब परिशान हैं कि इनके अस्त्र अगर कहीं गलत हाथों में पढ़ गए तो क्या होगा अगर पढ़े लिखे हो जैसे तुम बता रहे हो तो यह सब तुम्हें पता होगा कोई समय ऐसा नहीं रहा जब धर्ती के सामने विनाश की समय सीमा रखती गई हो अभी कल मैं पढ़ रहा था कि आर्कटिक का स्तापमान इतनी तेजी से बढ़ा कि उस डेटा को कंप्यूटर इसने फाल्स कहके रिजेक्ट कर दिया जो कंप्यूटर यह डेटा रिकॉर्ड कर रहा है उसको यह भी बताया गया है कि अगर डेटा में इस से ज्यादा वेरियेशन आये तो उसको मान लेना कि वो एक पांओ नहीं सकता। तापमान इतना ज्यादा बढ़ा है यह जो की इस डेटा को ही कर रहा है। तुम्हारे सामने चंद दशकों का समय बचा है बस। औस ताकमान करीब करीब दो डिगरी पहले ही बढ़ चुका है। यह काम पागल नहीं करेगा तो कौन करेगा कि अपने घर में आग लगा ले। तुम्हें दिख रहा है कि तुम्हें प्रत्वी में आग लगा दी है। ग् पक्षियों की, प्रधों की, पश्वों की, मचलियों की विलुप्त हो चुकी है। और तेजी से विलुप्त होती ही जा रही है। आदमी कुछ भी कहले कि संगरक्षण के इतने उपाए हैं पर विलुप्ती ही हो रही है। और विलुप्ती को रोकने हैं कोई तरीका को रोकने के भी जो सब एग्रिमेंट किये गए हैं उन पर अमल कहां हो पा रहा है पेरिस सम्झोते से अभी-अभी अमेरिका ने हाथ खीच लियें तो बहुत सपष्ट सा है कि बहुत दूर में चंद दशकों में इन पागलों ने अपने ही घर को आग के हवाले कर दिया और सबसे बड़ा पागल वो जिसे अपने पागल पन दिखाई न देता हो इतने पागल तो न रहो कि पागलों के बीच में हो सारे प्रमाण हैं और तब भी तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा यह इतिहास में कभी हुआ है आदमी के कभी हुआ है कोई ऐसा युग था जब आदमी इतने घहरे संकट में था जितने घहरे संकट में आज है और पागलों का वक्तव यह है दा अर्थ इसन डेंजर सेव दा अर्थ पागलों को यह नहीं समझ में आ रहा कि अर्थ डेंजर में नहीं है तुम डेंजर में हो ग्रह बचा रहेगा ग्रह का नवीली करण हो जाएगा एक अभुनव धरापुनह उभर सकती है तुम नहीं बचोगे प्रत्वी पर तो जीवन दुबारा वापस आ जाएगा इंसान मिट जाएगा जैसे एक समय में डानसौर मिटे थे डानसौर मिटे फिर जीवन दूसरे रूपों में आ गया ना या जब डानसौर मिटते हो जो तब यह कहेंगे कि Save the Earth डानसौर भी इतने पागल नहीं थे कि वो कहें Save the Earth तो उने दिखा था कि हम मिट रहे हैं, पर आदमी कहता है सेवदा अर्थ, खुदी घर में आग लगाई है, उस घर में खुदी फसा हुआ है, और उसको समझे भी नहीं आ रहा किये क्या कर लिया अपने साथ, पुरुषों न, जानते हूँ तुम ने आबो हवा के साथ जो कर लिया है उसके कारण औसतन पुरुषों का जो शुकराण घनकतु है, जो स्पर्म काउंट है, वही दंड़ना के नीचे गिरता जारा है, इसले इतने फ़र्टिलिटी कलीनिक है, इतने फ़र्टिलीटी कलीनिक आदमियों को पहले कभी नहीं चाहिए थे प्रक्रति को पसंद ही नहीं आ रहा है कि तुम आबादी और बढ़ाओ यह प्रक्रति का तरीका है तुम्हें खत्म करने का वो तुम्हें इस परम ही नहीं बक्ष रही लो कर लो जो करना है कहां से लाओगे बच्चे प्रक्रति को पागल पसंद नहीं है तुम लगा रहे हो नहीं थरीके जो काम शरीर को करना चाहिए था उसके लिए तुम इंजेक्शन की मदद ले रहे हो अब इस महबत पे तुम उतार आए हो कि इंजेक्शन हाथ में लेके उंगते हो गुगल करना कि एवरेज मेल स्पर्म काउंट कितना होता था और कितना बचा है और पूछना अपने आप से कि क्या ये महाविनाश का संकेत नहीं है मैं फिर बोल रहा हूं कितने ही दूइप हैं जो पहले ही डूप गए और ग्लोबल वर्मिंग तुम्हें खत्म करने आ रही नहीं है सर पर आ चुकी है ये दिया है तुम्हें तुम्हारी तरक्की ने और ऐसा भी नहीं कि उससे निकलने का तुम्हारे पास कोई रास्ता है आज अगर औसत तापमान दो डिगरी बढ़ा हुआ है तो स्पष्ट है कि अगले दस साल बाद धाई होगा हर साल बढ़ रहा है पढ़े लिखे हो मनोविज्ञान जानते हो तो अख़वारों भी पढ़ते होगे कि हर साल तापमान के उचे से उचे नए इस्तर और नए कीर्थिमान स्थापित हो रहे है पढ़ते हो कि नहीं कि इस साल दिल्ली में जो तापमान था इतना कभी नहीं रहा और ये बड़ा विशम चक्र है तापमान जितना बढ़ेगा तुम्हें एर कंडिशनर उतना जादा चाहिए एर कंडिशनर जितनी चाहिए उत सर्जन उतना जादा करोगे तुम कार्बन का और तापमान उतना बढ़ेगा तुम फस चुके हो और निकलने का आप कोई तरीका नहीं है जारी आपने बताया मैं तो विष्य के बाद कर रहा हूँ उसके नेगिटिव जिसे चाकु है सेप काटने के लिकाम आते है इंसान काटने के लिकाम आते है हमने एनर्जी का गर्थी उसके आठीक है लेकिन एनर्जी के स्टड़ी करना वो इन एक्सरतों गर्थी है वो न्यूक्लियर एनर्जी का उपयोग किसी शांथिपूर्ण देशे के लिए करी नहीं सकता नौर्थ कोरिया से तुम पूछो इरान से पूछो पाकिस्तान से पूछो तो यही कहेंगे कि सहाब हमारे जो रियाक्टर है वो पीस्फुल उस के लिए है और तुम अच्छे जानते हो कि उनके रियाक्टर्ज का क्या उपयोग हुआ है वो कर ही नहीं सकते पीस्फुल उस क्योंकि उनका मन ऐसा नहीं है मन जब परमात्मा में इस्थित होता है मातर तब शांथ हो सकता है परमात्मा में इस्थित नहीं है तो तुम किसी भी शक्ति का कोई शांथिपूर्ण उपयोग कैसे करोगे हो जी नहीं सकता संभव है तुमारे हाथ में जो भी कुछ आएगा तुम उसी का अपने विनाश के लिए उपयोग करोगे अलू आएगा तो अलू डंडा आएगा तो डंडा फरक नहीं पड़ता तुमारे हाथ में क्या आया हाँ इंसान के लिए सही है भारत पाकिस्तान की बात नहीं है इंसान के लिए सही है जहां कहीं भी इंसान का मन अशान्त है वहाँ उसके हाथ में जो आएगा वो उसका उपयोग अशान्ति के लिए ही करेगा बात ना भारत पागिस्तान की है ना हिंदू-मुसल्मान की है शान्ति से भटकना गलत है इसके लावा कुछ गलत है नहीं ऐसे काम करना जो तुमको बहुत कुछ देते हों पर शान्ति छीन लेते हों वही एक मातर गलती है रोटी के लिए शान्ति को बेज देना गलत है वासना के लिए शान्ति को बेज देना गलत है ज्यान के लिए शान्ति को बेज देना गलत है किसी भी चीज के लिए शान्ति को बेज देना आजादी को बेज देना गलत है अब खूट हो गया तुम इस बात के लिए विज्ञान का अब मैं जब मैं विज्ञान कह रहा हूँ तो मेरा आशे है आदमी के मन की अनवेशक वृत्ति आदमी पता करना चाहता इसी बात को विज्ञान कहते हैं तुम विज्ञान का इस बात के लिए भार अधा करते हो कि Oncology Department बना दिया, Cancer Ward बना दिया, पर तुम आदमी के मन से सवाल नहीं करते कि Cancer आया कहां से, आज एक Cancer Special ट्रेन चलती है पंजाब से, पढ़े लिखे हो तो ये भी पढ़ा होगा जानते हो न, एक ट्रेन चलती है, उस ट्रेन का ही नाम है Cancer Special, रख दिया गया है नाम, उसमें सब Cancer रोगी होते हैं, पंजाब से चलती है, बताओ उस ट्रेन में, इतने Cancer रोगी आये कहां से, बताओ कहां से आये, नहीं, ड्रग्स का नहीं है, जमीन गंदी कर दी गई है, जमीन में पेस्टिसाइज और फर्टिलाइजर, ग्रीन रिवालूशन, तुम ग Cancer Special चलने लग गई है, पूरी ट्रेन उसमें ज्यादा से ज्यादा Cancer के ही रोगी होते हैं, बड़ा मज़ा आता है, दूर से जब वो होल्डिंग दिखता है, वर्ल्ड क्लास Cancer Care, जैसे कितने गर्व की बात हो, कोई छाती चौडी करके कह रहा है, सहाब हम वर्ल्ड क्लास Cancer दे करेंगे, शर्म की बात है, और उस पर गर्वार आ रहा है, एक स्वस्ता आदमी दिखाना, जो बही कर रहे हैं बैठके यही उपाई है, इसके लावा कोई उपाई नहीं होता है, और जो मौन यात्रा करके आए, और जो भक्तिनृत्य कर रहे थे, इनके अलावा कोई उपाई नहीं है, इसलिए मन को उन उपाईों में मजा नहीं आता, क्योंकि मन को Cancer चाहिए, कैंसर का ही दूसरा नाम मन है, कैंसर जानते हो क्या होता है, पढ़े लिखे हो, जब कोई कोशिका अन्यंत्रित रूप से बढ़ने लग जाए, पागला जाए, उसे Cancer कहते हैं, उसे जितना बढ़ने की जरूरत नहीं, वो उससे यादा बढ़ रही है, वो बेचैन है, वो पगलाई हुई है, बेचैन ही का ही दूसरा नाम के अंसर है, जिस कोशिका को एक समय में अधिक से अधिक दो गुना होना चाहिए था, उतने समय में वो बीजगुनी हो गई, राजसिक हो गई, महत्त्वा कांग्शी हो गई, मुझे और चाहिए, मुझे और बढ़ना है, अपना दारा फ्हलाना है, ये Cancer है, मन को Cancer चाहिए, इसलिए मन को उन उपायों से बड़ी कोफ्त उठती है, जहां Cancer का समूल इलाज हो रहा होता है, शारिक स्वास्त का बेटा पूरा महत्त्व है, पर शारिक स्वास्त है तुम्हें दवाईयों के दम पर मिलता रहे, तो उसका क्या महत्त्व है? जी तो रहे हो, अब पुरुष हो जवान आदमियां सब बैठे हो इसलिए पूछ रहा हो, अभी अभी हमने बात करी, शुक्रान उसंख्या की, स्पर्म काउंट की, जी तो रहे हो, पर शरीर में पौरुष बचा ही नहीं, उसके लिए तो भी दवाईयां खानी पड़ रही है, तो वैसे जीना चाहोगे, या पूरे मर्द की तरह सिर्फ 25 साल जीना चाहोगे, बुलो, नपुन्सक होके, दुरबलता के साथ, विज्ञान की सभी उपलग्धियों का फाइदा उठाते हुए, सौसाल जीना चाहोगे, या एक मर्द का जीवन जीना चाहोगे, जीजस जैसा, अभिमन्यों जैसा, जो कम उमर में मर गए थे, पर जितना ये मौज में जीए, बोलो, जब प्रेमिका सामने खड़ी हो, और लिंग उत्तेजित ही ना होता हो, तब समझ जाओगे, कि मौज ना हो ना किसको बोलते हैं, फिर समझ में आएगा, कि एक जीजस की मर्दानगी किसे कहते है, जब प्रेमिका सामने खड़ी हो, वो नगन हो गई है, और तुम्हारा लिंग, कटे हुए केले की तरह, जवीन पर पड़ा हुआ है, उसमें जान ही नहीं है, पहरुश ही नहीं है, तब समझ जाओगे, कि मौज किसको कहते हैं, जब मौज छिनेगी, जब सांस नहीं ली जाएगी, प्रदूशन इतना हो जाएगा, तब समझ जाओगे, कि मौज किसको कहते हैं, मुझ से मिलने कल अर्जंटीना से एक यूती आई, वो बोली भारत से बड़ा प्रेम, योग सीखने आई, लेकिन हैं सांस ही नहीं ली जा रही, तुम तो अभ्यस्त होगा यो कैंसर के, धुवे में भी सांस ले लेते हो, फर्क नहीं पड़ता, जिस दिन धुवा इतना बढ़ जाएगा, कि अर्जंटीना और यूरोप वालों को ही नहीं, तुम्हे भी सांस लेने मुश्किल आईगी, तब समझ जाओगे, मौज का छिन दे रहे हो, जब इस्थिति ऐसी हो जाएगी कि हम बैठे हैं, तुम बैठे हैं, और आमने सामने बैठने के लिए भी मास्क लगाना पड़ रहा है, तब समझ जाओगे, मौज किसे कहते हैं, ऐसी स्थिति हो चुकी है, हो जाएगी क्या? cod का यूज की राइडिवाए मी करना पड़ के जाओधी प्याओधुकान, इंटेलिजस आइटिविश्यन होती ही नहीं, इनलिजन मी का उनकर लुग सोच राएगी, इंटेलिजन सी को भी और आडिवीश्यल जाएगा, आडिविशीयल सत्कड pods वाथा च्रतव और नहीं, जब artificial brain ही नहीं हो सकता तो artificial intelligence कहां से आ गई तुम्हारी एक उंगली कट जाए वो तक artificial ही नहीं बनाई जा सकती तो intelligence कहां से आ गई intelligence जानते हो क्या होती है मैं अभी बोल रहा हूं तुम्हें बात समझ में आ रही है इसे intelligence कहते है और तुम्हारे विज्ञान से बना हुआ बड़े से बड़ा सुपर कम्प्यूटर यहां रख दिया जाए वो समझ नहीं सकता कि मैं क्या कह रहा हूँ ना आज समझ सकता है ना आज से 50,000 साल बाद खेर उतना थो हम चलेंगे ही नहीं पचास साल का खेल बचा है पर बड़े से बड़ा सुपर कम्प्यूटर नहीं समझ पाएगा कि उपनिशद क्या कह रहे है मैं क्या कह रहा हूँ कबीर क्या कह रहे है यह समझ सकता है वो अनुवाद कर सकता है समझ नहीं सकता है वो समझ को कहते रहे हम इंतलिजेंश अंड़स्टैंडिन वो है इंतलिजेंश ह् वो आटिफिशल कहां से हो जाएगी भाई मुर्खता पून्ट नाम है यह महा क्वूर्खता पून बड़े हंकार पून बड़ी अकड़न है इस नाम में एंतलिजेंश आद मी परमात्मा बनना चाहता है जो तुम्हारे विज्ञान ने बड़े से बड़ा कम्प्यूटर प्यादा किया हो उसके सामने जाके बोलो अहम प्रमास में और को अब अतलब बता इसका मतलब बता तब तुम्हें पता चल जाएगा कि आदमी की आउकात कितनी छोटी है और अंकार कितना बड़ा कितनी खतरनाक बात है ना बड़े से बड़े कम्प्यूटर से बोलो I love you और बोलो उसका मतलब बता अब बिना I love you के जीलोगे और कौन सी इंटेलिजेंस है जो I love you का मतलब भी नहीं समझती कोई आगई वो प्रोग्राम्ड है वो संसकारित है और प्रोग्रामिंग उतना ही कर सकती है जितना उसे करने को कहा गया है उसके आगे नहीं जा सकती कोई भी मशीन सिर्फ उतना ही कर सकती जितना उसे करने के लिए